तो दोस्तो बहुत जल्द हमें बाली बूर की तरफ से एक बड़ी फिल्म देखने को मिल सकती है जी हाँ फ्रेंस इस फिल्म में हमारे महा भारत के काप के रमायर की बारे में लिखा जाएगा जी हाँ दोस्तो तो दोस्तो ये फिल्म काफी बड़े बजट के साथ बनने वाली है जी हाँ फ्रेंस तो फ्रेंस हम आपको बता दे कि रितिक के फैंसों के लिए एक बैड निव जोगी जी जी दोस्तों जैसे कि आप इस फिल्म में देख रहे हैं क्योंकि रितिक को इस फिल्म में पहले ही साइन की आ गया था फिर भी उन्होंने निगेटिव रोल करने से इंकार कर दिया था जी हाँ फ्रेंस आप सही सुन रहे हैं रितिक रोशन का कायना है कि पहले ही मैं एक बार निगेट्यू रोल कर चुका हूँ दुबारा करने की गलती नहीं करूंगा जिहाँ प्रेंज हाली में रिलीज विक्रम वेदाय रितिक रोशन की और साइफली खान की सुपर हिट मोई हो गाई जिहाँ फ्रेंज तो फ्रेंस हम आपको पता दे बाली बूड के सबसे बड़ी फिल्म होने वाली है रामायर जी हाँ दोस्तों आप सही सुन रहे हैं काफी बजट के साथ ये फिल्म बनेगी आली में बताया जा रहा है फ्रेंस की रिती के रोसन एक बार निडिकेटू रोल कर रहे थे जिसे की को पसंद नहीं आया तो इसलिए इन्होंने रिजीन قर दिया जी आपको बता जा रहा है तो फ्रेंस बात करें फिल्म की डिरेक्शन की तो बाली बूड के जने मैं नेरी तेश्तिवारी जी की डारेक्षन में यह फिल्म बनी है जी हाँ फ्रेंस, बता जा रहा है कि बाली भूड के एक से बड़े एक महांदिकच कला कार इसमें होंगे, और सुनने में यह आय रहा है कि साउथ के कई सूपरिश्टार इस फिल्म में काम करने वाले हैं, जी इस यर चैफटर 1, 2, 3 में काम कर चुके हैं जी हाँ प्रेंस पात करें फिल्म की बचड़ की तो पांच से छे सो करोन तक की बचड़ में फिल्म बनेगी हाला कि बताया जा रहा है कि एतनी बड़ी फिल्म एतनी बड़ी बज़ड में बनेगी तो यह साधारन फिल्म नहीं होगी तो फिल्म बताया जा रहा है कि यह फिल्म 2024 या 2025 के लाश टक देखने को हमको मिल सकती है अब इस फिल्म की सुटिंग सुरू होने वाली है तो कि अभी फिल्म की स्किप तयार कर रहे हैं जी हाँ फ्रेंस अगर ये फिल्म के अपडेट आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब करके बिलाइकिन घंडी को प्रेस कर देना थाइक्यू को आज मिलते हैं नेस्ट वीडियो में